नमस्कार, Prabhasakshi देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं अंकित सिंह। कार्यक्रम है चाय पर समीक्षा और हमेशा की तरह इस कार्यक्रम में मौजूद हैं Prabhasakshi के संपादक नीरज कुमार दुबे जी। सर, आपका बहुत स्वागत है। चूंकि आप हरियाणा चुनाव में कवरेज के लिए गए हुए हैं, व्यस्तता आपकी समझी जा सकती है, फिर भी आप समय निकाल रहे हैं।
धन्यवाद अंकित जी।
तो सर, आज सीधे जम्मू कश्मीर चलते हैं। पहले तो कि जम्मू कश्मीर में अगर देखा जाए तो इस सप्ताह जिस तरीके से प्रचार हुआ, आदित्यनाथ भी गए, पी ओ के का जिक्र किया उन्होंने, प्रधानमंत्री भी गए, उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक का जिक्र किया क्योंकि अट्ठाईस तारीख को ही सर्जिकल स्ट्राइक हुई थी। तो उन्होंने ये भी कहा कि चाहे दुश्मन कोई भी हो, अब भारत घर में घुसकर मारता है और आतंकी के जो आका हैं उनको ढूंढ कर निकाला जाएगा। यही बात अमित शाह ने भी कही थी। तो जम्मू कश्मीर में जिस तरीके से आखिरी चरण के लिए प्रचार हो रहा है, उससे आपको क्या लगता है किस दिशा में यह प्रचार जा रहा है? क्योंकि भाजपा ये दावा कर रही है कि हमारी सरकार बनने जा रही है और जम्मू का इसमें महत्वपूर्ण रोल होने वाला है।
देखिए जी बिल्कुल, देखिए अब तक जब भी अगर हम पिछले दो तीन विधानसभा चुनाव जम्मू कश्मीर में जो हुए उसको अगर देख लें तो जम्मू में ही बीजेपी का सबसे सर्वाधिक प्रभाव रहा है।
हाँ।
कश्मीर घाटी में बीजेपी इस बार पूरा प्रयास कर रही है कि उसका खाता खुले, देखना होगा कि खाता खुलता है या नहीं। हालांकि डी डी सी चुनाव जो हुए थे उसमें कश्मीर घाटी में बीजेपी का खाता खुल गया था। जहां तक बात इस विषय की है कि बीजेपी के नेता हों चाहे अन्य जो नेता हैं वो वहां पर जा रहे हैं और तमाम जो आरोप प्रत्यारोप कर रहे हैं, उससे हटकर देखें तो इसमें कोई दो राय नहीं कि जम्मू कश्मीर में जो लोग कहते थे कि लोकतंत्र नहीं है, जो लोग कहते थे कि वहां पर जो लोकतांत्रिक प्रक्रिया को संपन्न नहीं कराया जा रहा है, चुनाव नहीं कराया जा रहा है, तो सबने देखा कि अभी उन इलाकों में भी जहां पर दो तीन महीने पहले धमाके हुए थे, जहां पर दो तीन महीने पहले आतंकवादी हमले हुए थे, वहां पर भी किस तरीके से हमारी जो लोकतंत्र है उसकी छाप लोगों ने देखी। और आप देखिए कि संयुक्त राष्ट्र समेत सोलह जो देशों के दूत वहां पर आए थे और सबने देखा कि किस तरीके से जम्मू कश्मीर में निष्पक्षता के साथ, पारदर्शिता के साथ और एक स्वतंत्र और खुले माहौल में चुनाव कराए गए। मतदाताओं ने जिसको चाहा उसको वोट दिया। जो मतदान केंद्र थे वहां पर कितनी तरह की जो सुविधाएं थी मतदाताओं के लिए, वहां पर देखा लोगों ने कि किस तरीके से जो मतदान केंद्र थे वहां पर चाहे बुजुर्ग हों चाहे युवा हों, सब बस चले आ रहे हैं और लोकतंत्र के प्रति प्रतिबद्धता दिख रही थी, जो लंबी लंबी कतारें लगी हुई थी। तो दुनिया ने देखा कि किस तरीके से हमारे यहाँ जम्मू कश्मीर में और खासतौर पे Pakistan जो प्रोपेगेंडा फैलाता था उसने दुनिया ने देखा आकर कि किस तरीके से वहां पे जम्मू कश्मीर में चुनाव कराए गए। और इससे मुझे लगता है कि जवाब मिल गया है। अभी जो Pakistan के प्रधानमंत्री ने संयुक्त राष्ट्र में कश्मीर का मुद्दा उठाया, एक आई ओ सी के एक जो आ, कोई प्रतिनिधि बैठक थी, कोई ग्रुप की, उसका एक बैठक का हवाला दिया गया कश्मीर पे, फिर से वही पुराना राग आलापा गया।
हम्म।
लेकिन लोगों ने जो आकर, देशों ने जो आकर कश्मीर में देखा निर्वाचन प्रक्रिया को, वो काबिले तारीफ है। और जब आप सोचिए कि तीन महीने पहले कहीं आतंकी हमला हुआ हो, बस पर हमला हुआ हो, वहां पर आप देखिए कि लोग निडर होकर निकल रहे हैं, डर के नहीं, डट से वहाँ डट के जो वहां पर लोगों ने भाग लिया है लोकतांत्रिक प्रक्रिया में, हमारे निर्वाचन आयोग, हमारे सुरक्षा बल उसके लिए बधाई के पात्र हैं।
हम्म।
जिम्मेदारी नागरिकों की सबसे ज्यादा थी तो उन्होंने बिल्कुल अपनी जिम्मेदारी को निभाया है। और जो जहां तक आरोप प्रत्यारोप की बात है तो देखिए, सत्ता हासिल करने के लिए राजनीतिक दल एक दूसरे के ऊपर आरोप प्रत्यारोप करते ही हैं, लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं कि जम्मू कश्मीर में दो हज़ार उन्नीस के बाद से जो बदलाव आए हैं उसको पूरी दुनिया देख रही है। जो टेररिस्ट स्टेट था आज वो टूरिज्म स्टेट बन चुका है। प्रधानमंत्री ने सर्जिकल स्ट्राइक का जिक्र किया, प्रधानमंत्री ने जिक्र किया कि गोली चलती थी तो हम गोलों से जवाब देते थे, जिससे उनको सामने वालों की को अपनी हैसियत पता चल गई और वो चुप बैठ गए।
हम्म।
तो इस तरीके के जवाब और आतंकवाद को जब कतई, अब देखिए कि कितने दो हमले हुए, चाहे हम सर्जिकल स्ट्राइक की बात करें चाहे एयर स्ट्राइक की बात करें, इन दो ने वो जो रोजाना का जो शोर था उसको चुप करा दिया। जो रोजाना वहां से गोलाबारी होती थी, हमारे जो लोगों को भाग के बंकरों में शरण लेनी पड़ती थी, बंकर भी नहीं थे, जो पशुधन की, जनधन की, जो जान माल की जो हानि होती थी वो कितनी होती थी, कुछ रिपोर्ट्स में आ जाती थी, कुछ रिपोर्ट्स में नहीं आती थी। वो सिलसिला थम गया और इसके लिए दो बार आपको उनको अंदर जाकर ठोक कर आना पड़ा। तो जब सामने वाले को पता होता है कि भैया आपकी नीति आतंकवाद को कतई बर्दाश्त नहीं करने की है, तो वो चुप बैठ जाते हैं। तो यही प्रधानमंत्री के बयान का जो संदेश और संकेत और मर्म था वो यही था। और खासतौर पर आप देखिए कि अगर हम देखें ये जो चुनाव हो रहे हैं, विभाजन के बाद ही Pakistan से बहुत सारे लोग आ चुके थे, लेकिन उन्होंने आज तक उनको मतदान का अधिकार नहीं मिला था, उनको मतदान का अधिकार मिला।
हम्म।
जब तीन सौ सत्तर समाप्त हुआ तो तमाम जो वहाँ की ऐसी जातियां, उपजातियां हैं जिनको कि आरक्षण का अधिकार मिला। तो ये जो आप देखिए कि जो ऐसे पहाड़ी इलाके, ऐसे दूर दराज के इलाके जम्मू-कश्मीर में, जो जहाँ पर बिजली आज़ादी के पचहत्तर साल बाद पहुंची है, जहाँ पर सड़कें आज़ादी के पचहत्तर साल बाद पहुंची हैं, जहाँ पर स्कूल और जो बुनियादी सुविधाएं हैं, चाहे शिक्षा की बात हो चाहे स्वास्थ्य की बात हो, तो वो पचहत्तर साल बाद पहुंची हैं। तो जाहिर सी बात है कि लोगों के जीवन में बदलाव आ रहा है। लोग जब सड़कों का संपर्क वहां पर बढ़ रहा है तो विकास अपने आप वहां तक पहुंच रहा है। आज लोगों को वहां से आकर अपने जो भी प्रतिनिधि हैं या जो प्रशासन के लोग हैं उन तक अपनी शिकायत लेने लेकर नहीं आना होता, प्रशासन उन तक पहुंचता है। ऐसी बहुत सारी रिपोर्टें हमने खुद भी दिखाई हैं। तो जम्मू कश्मीर में बदलाव आया है और इस बदलाव के जो साथी रहे हैं वो जरूर अपनी बात बताएंगे। विपक्ष का भी कहना है, विपक्ष भी उसने भी देश पर सत्तर साल तक राज किया है, तो वो भी अपनी बातें बताएंगे, वो भी बताएंगे कि किस तरीके से उनका जो घोषणा पत्र है वो दूसरों से बेहतर है, वो भी बताएंगे कि उनकी अगर सरकार बनती है तो वो दूसरों के लिए और क्या बेहतर कर सकती है। तो चुनाव का समय है, सभी लोग, और हम बीजेपी कांग्रेस की बात क्यों करें, तमाम जो अन्य क्षेत्रीय पार्टियां हैं वो भी बढ़ चढ़कर दावे कर रही हैं अपने अपने घोषणा पत्र के माध्यम से।
हम्म।
लेकिन अब जम्मू कश्मीर की जनता दो चरणों में तय कर चुकी है, काफी हद तक तीसरे चरण की जनता में जनादेश तय हो जाएगा कि क्या रहने वाला है।
ठीक है, अब हरियाणा की ओर आते हैं सर। ठीक है, हरियाणा में भाजपा और कांग्रेस के बीच का मुख्य मुकाबला है, निर्दलीय वहां पे अहम रोल निभा रहे हैं, आम आदमी पार्टी को भी उम्मीदें हैं, लेकिन सबसे ज्यादा चर्चा कांग्रेस की हो रही है। क्या हुड्डा और सैलजा में सब कुछ ठीक हो गया है? rahul gandhi भी पहुंचे थे, दोनों एक साथ मंच पे दिखाई दिए थे। हालांकि शनिवार को जब हरियाणा कांग्रेस का मैनिफेस्टो जारी हुआ तो सैलजा नहीं थी, अशोक गहलोत थे, उदय भान थे, लेकिन सैलजा उस दौरान नहीं थी, सुरजेवाला भी नहीं थे।
जी देखिए, हरियाणा कांग्रेस में सब कुछ ठीक होने का जो दावा किया जा रहा है ऐसा बिल्कुल नहीं है। हम हरियाणा में ही हैं, हम देख रहे हैं, कांग्रेस की सभाएं भी देख रहे हैं, बीजेपी की सभाएं भी देख रहे हैं। और आप देखिए कि शैलजा जी ने क्या कहा जब वो rahul gandhi के मंच से नीचे आई, उन्होंने कहा कि हरियाणा में मुख्यमंत्री का जो फैसला है वो आला कमान करेगा और आला कमान तय करेगा कि आ, क्या किसको मुख्यमंत्री बनना है। अब अगर हम आ, आप जा, जानते ही इतने वर्षों से पत्रकारिता में कि कांग्रेस का जो मुख्यमंत्री चुनने का जो तरीका है, विधायक दल की बैठक में अगर उनकी सरकार उनके पास पर्याप्त बहुमत होता है तो वो विधायक दल की बैठक में एक लाइन का प्रस्ताव पारित करते हैं कि आला कमान को अधिकृत किया जा रहा है नेता चुनने के लिए। वहां से एक पर्यवेक्षकों का दल आता है, वो विधायकों से अलग अलग राय लेता है, पर्ची सिस्टम भी कई बार अपनाया जाता है, जिसका नाम ज्यादा आता है वो वहां पर उसका नाम घोषित कर दिया जाता है कांग्रेस की तरफ से। ऐसे कांग्रेस की एक नीति रही है ये मुख्यमंत्री चुनने के लिए। अब हरियाणा में होकर रहा है, आप देखिए कि नब्बे जो विधानसभा सीटें हैं उसमें से बहत्तर टिकट भूपेंद्र सिंह हुड्डा के लोगों को दिए गए हैं, बहत्तर टिकट। शैलजा के जो हैं वो चार पांच ही हैं। अब बहत्तर टिकट जिसको लेकर जि, जिसने अपने लोगों को दिलाई है उसका दावा वैसे ही पहले ही मजबूत है।
हम्म।
दूसरा शैलजा कह रही है कि आ,
और कह भी रहे हैं कि टायर्ड नहीं हूं ना रिटायर हूँ।
जी और दूसरा शैलजा कह रही है कि आला कमान तय करेगा। अब आप देखिए कि आला कमान कहाँ से तय करेगा। हमने कांग्रेस के जितनी सभाओं में जा रहे हैं वहां पर मुख्यमंत्री होंगे भूपेंद्र सिंह हुड्डा बोलो जिंदाबाद के नारे लग रहे हैं। वहां पर बैनरों में, पोस्टरों में सब जगह लिखा हुआ है कि हुड्डा सरकार लाओ, और हुड्डा सरकार के पिछले दस साल के जो उनके जो दस साल का शासन था उसके कामों को गिनाया जा रहा है। आ, आगे आके हुड्डा क्या करेंगे ये बताया जा रहा है। तो जब वोट ही जनता से हुड्डा के नाम पर मांगा जा रहा है तो वो फिर कहाँ पर कोई शैलजा का, सुरजेवाला का या किसी और का नंबर लगेगा, वो कतई नहीं लगेगा। और जब अभी से जो उम्मीदवार हैं कांग्रेस के वो हुड्डा के नाम पर वोट मांग रहे हैं, तो जब अगर मान लीजिए इनके पास नंबर्स होते हैं और अगर कांग्रेस के पर्यवेक्षक इनसे पूछते हैं तो ये जाहिर सी बात है हुड्डा का नाम लेंगे। तो इसलिए शैलजा के लिए कह सकते हैं कि वो अपने आप को खुश रखने के लिए या अपने मन को बहलाने के लिए ऐसी बातें कर रही हैं, और लेकिन अंदर से वो नाराज हैं, वो पूरी तरह से प्रचार नहीं कर रही हैं और इसी बात का फायदा बीजेपी उठा रही है। तो हरियाणा कांग्रेस में सब कुछ ठीक होने को जो दावा किया जा रहा है वो ऐसा है नहीं। और इसके अलावा मैं आपके प्रश्न पूछे बिना एक बात मैं बताना चाहूंगा कि हमारी बीजेपी के नेताओं से बातचीत हुई। बीजेपी के अभी आपने देखा होगा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्चुअल रूप से दो दिन पहले कार्यकर्ताओं को संबोधित किया, नेताओं को संबोधित किया हरियाणा के।
हम्म।
और बीजेपी ने अपने जो अंदरूनी जो उसके सूत्र हैं उससे एक जानकारी जुटाई है। जानकारी ये है कि जिस तरीके से दिल्ली नगर निगम चुनाव में बीजेपी ये मानकर बैठी थी कि आम आदमी पार्टी आ रही है और बीजेपी जा रही है, उसको देखते हुए बीजेपी ने मेहनत भी नहीं करी, क्योंकि उनको लग रहा था कि आम आदमी पार्टी आ रही है, मेहनत करने का, चुनाव में पैसा खर्च करने का कोई तर्क बनता नहीं है और कोई फायदा भी नहीं होगा। लेकिन जब परिणाम आए तो क्या हुआ, बहुत क्लोज फाइट थी और बस कुछ नंबर से आम आदमी पार्टी आगे थी और वो नंबर्स जरा सा आगे थी। इसी की बदौलत हम देखते हैं कि स्टैंडिंग कमेटियों की जो चुनाव होते हैं तो उसमें वो ऊपर नीचे चीजें होती रहती हैं। बीजेपी ने उस परिणाम से सबक लिया है। बीजेपी को लग रहा है कि एकदम ऐसी ही फाइट हरियाणा में होने वाली है जैसे कि दिल्ली नगर निगम चुनाव में हुई थी, और बीजेपी ने उससे सबक ये लिया है कि हार नहीं माननी है, लड़ाई में डटे रहना है और डटकर आगे बढ़ना है, क्योंकि स्थिति उतनी खराब नहीं है जितना कि नैरेटिव चलाया जा रहा है।
हम्म।
कांग्रेस आ रही है, ये बात एक प्रचार के तौर पर फैला दी गई है, लेकिन स्थिति ऐसी है नहीं। बीजेपी को ये कुछ अपने जो उनकी ग्राउंड रिपोर्ट है उसके आधार पर पता चला है। तो आप देखिए कि लगातार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो अब तक हरियाणा नहीं आए थे, अभी तीसरे तीन चार दिन में दो रैलियां कर चुके हैं। गृह मंत्री अमित शाह लगातार यहाँ दौरे कर रहे हैं, जे पी नड्डा यहाँ पे लगातार दौरे कर रहे हैं, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश के उनको यहाँ पर ला दिया गया है। आ, जो अंतिम चरण का जो चुनाव प्रचार है उसमें बीजेपी पूरी ताकत झोंकने वाली है और बीजेपी को लग रहा है कि हम मंजिल के करीब हैं, अगर हार अभी से मान ली तो फिर तो रह ही जाएंगे, तो लड़ो और जीतो। तो ये लड़ो और जीतो का जो एक बीजेपी में जोश आ गया है ये हमको हर जगह देखने को मिल रहा है। उनको शायद कुछ ऐसा फीडबैक मिला है कि स्थिति शायद उतनी खराब नहीं है, लेकिन देखना होगा कि जनता के मन में क्या है, ये तो खैर आठ तारीख को पता चलेगा।
बिल्कुल। बिल्कुल। एक आखिर में छोटा सा सवाल पूछ लेता हूँ सर, सिद्धारमैया का क्या होगा?
देखिए, नैतिकता ये कहती है कि सिद्धारमैया जी को इस्तीफा देना चाहिए, क्योंकि उनके पूर्ववर्ती जो बी एस येदियुरप्पा थे उन पर भी लोकायुक्त की जांच हुई थी।
हम्म।
लोकायुक्त की जांच का आदेश आने के समय आप ध्यान कीजिए कि तत्कालीन विपक्ष ने क्या किया था। येदियुरप्पा के इस्तीफे की मांग को लेकर धरना प्रदर्शन किए गए थे, उस समय आंदोलन, अन्ना आंदोलन भी चल रहा था, तो येदियुरप्पा को इस्तीफा देना पड़ा था जो दूसरे मुख्यमंत्री आए थे।
हम्म।
लेकिन अब कांग्रेस अपने लिए उस उस नीति को नहीं मानना चाहती है, तो वो दिखा रही है कि उसका भ्रष्टाचार से लड़ने का जो जो दावा है वो दिखावा है। आ, हमने देखा कि कांग्रेस ने विधानसभा चुनाव में पीसीएम एक अभियान चलाया और तत्कालीन मुख्यमंत्री के खिलाफ एक पूरा आंदोलन सा खड़ा कर दिया था। लग रहा था कि कर्नाटक भ्रष्टाचार से लड़ने के लिए ये सिद्धारमैया और डी के शिवकुमार के नेतृत्व में एकजुट हो गया है, लेकिन अब आप देखिए कि वहां पर किस तरीके से भ्रष्टाचार की खबरें आती हैं, किस तरीके से घोटाले सामने आते हैं।
हम्म।
घोटाले में खुद मुख्यमंत्री का नाम आया है, मुख्यमंत्री के खिलाफ जांच हो गई तो मुख्यमंत्री कहते हैं इस्तीफा नहीं दूंगा। ये डबल स्टैंडर्ड्स इसी को कहते हैं। ये जो गारंटियां जो पार्टी कह रही है कि हमारी ये गारंटी, हमारी वो गारंटी है, तो गारंटी ये भी लगता है कि ये है कि अगर भ्रष्टाचार का नाम में नाम आ भी जाएगा तो भी हम इस्तीफा नहीं लेंगे। कांग्रेस को चाहिए था कि वो इस्तीफा दिलाते सिद्धारमैया को, एक आ, मिसाल कायम करते, लेकिन कांग्रेस ने वो मौका शायद वो खो रही है और अगर वो खोती है तो शायद उसको आगे कई अवसरों को भी खोना पड़ सकता है।
बिल्कुल। तो ये था आज का चाय पर समीक्षा कार्यक्रम। आज के लिए हमें यानी अंकित सिंह और Prabhasakshi के संपादक नीरज कुमार दुबे को दीजिए इजाजत। नमस्कार।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।